नमस्कार, ओकिनावा प्रेजेंट्स हिंदुस्तान का सपना वर्ल्ड कप अपना इन एसोसिएशन विद प्रिंगल में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिल, साथ में लक्ष्य शर्मा और अंकिता मिश्रा। वर्ल्ड कप का तीसरा दिन है जहां पर बांग्लादेश ने अपने कैंपेन का आगाज बड़े ही धमाकेदार अंदाज में किया है। बांग्लादेश ने छः विकेट से अफगानिस्तान को धूल चटाई है। बड़ी एक तरफा जीत ये बांग्लादेश अफगानिस्तान बांग्लादेश की रही। अफगानिस्तान कहीं से कहीं तक भी मुकाबले में नज़र नहीं आया, ना बल्लेबाज चले ना गेंदबाज चले। अंकिता, बांग्लादेश कह रहा है कि उनको बिल्कुल भी हल्के में नहीं ले सकते आप।
बिल्कुल हल्के में नहीं ले सकते और आज एक तरफा मुकाबला ये देखने को मिला है और छह विकेट से बांग्लादेश ने जीत हासिल की है और जीत जो है वो बहुत अच्छी तरीके से मतलब जीती है कि इतना बड़ा स्कोर था नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा रन चेज करने पड़े और बड़ी इजीली बांग्लादेश की टीम ने अपने आप को
तो वो तो अच्छी गेंदबाजी करी है ना उन्होंने, इतना वो स्कोर बनाने नहीं दिया क्योंकि एक समय तिरासी रन पे एक विकेट था, रन रेट भी पाँच के ऊपर ही चल रही थी, गुरबाज अच्छे बल्लेबाजी कर रहे थे। वहां से अफगानिस्तान में पता नहीं क्या पैनिक बटन दबा कि पूरी की पूरी जो पारी है या इनिंग है वो कोलैप्स ऐसे गंदे तरीके से हुई शायद जिसकी उम्मीद खुद अफगानिस्तान के क्रिकेटरों ने भी नहीं की होगी। पिच अच्छी थी बल्लेबाजी के लिए, ठीक है, थोड़ी सी स्पिनर्स को मदद मिल रही थी, वो चीज़ हमने देखी भी थी कि मेहदी हसन मिराज को तीन विकेट मिले, शाकिब उल हसन को तीन विकेट मिले, लेकिन पिच इतनी ख़राब भी नहीं थी यार। धर्मशाला में वैसे ही ज़्यादा मैचेस नहीं होते, ये तो वैसे भी टूर्नामेंट का पहला मैच था, तो आप समझ सकते हैं कि पिच में कोई खराबी नहीं थी। जो खराबी थी वो प्रदर्शन में थी और वो जो एप्लीकेशन दिखाने की ज़रूरत थी, जो इंटेंट दिखाने की ज़रूरत थी, वो गुरबाज को छोड़ के बाकी कोई बल्लेबाज दिखा नहीं पाया।
और लक्ष्य धर्मशाला का स्टेडियम में जितने भी मैच हमने देखे हैं हाई स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिलते हैं। 300 रन यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम बहुत ही आसानी से बना देती है, लेकिन जैसा आपने भी कहा कि पैनिक बटन दबा दिया, तिरासी पर दूसरा विकेट, 112 पर तीसरा, 112 पर ही चौथा, और देखते ही देखते मतलब 156 पे पूरी टीम ऑल आउट हो जाती है।
जैसा कि आपने कहा ना कि 300 रन बनते हैं, मुझे लग रहा है यही आंकड़ा लेके दिमाग में चल रहे थे कि यार नहीं हमको 300 तो बनाने हैं, हमको तो 300 तो बनाने हैं।
इत, इतने तो बनाने हैं।
उन्होंने जो कंडीशन है उसको रेस्पेक्ट नहीं की है कि ठीक है ये पिच 300 वाली नहीं है, 270 वाली पिच है, हम 270 बनाते हैं। पहले एक वो कहते हैं ना इनिंग को बिल्ड करते हैं, उसके बाद हम आगे जाते हैं। लेकिन क्या है, बल्लेबाज आ रहे हैं, बड़े शॉट्स खेलने के चक्कर में आउट हो रहे हैं और यहीं से कोलैप्स होता गया। लेकिन आप अंकिता, बांग्लादेश के गेंदबाजों से भी उनका क्रेडिट छीन नहीं सकते क्योंकि गुरबाज एक साइड पिटाई कर रहे थे। हमने देखा है कि बांग्लादेश जब अफगानिस्तान के उनके बांग्लादेश में मैच हो रहे थे तो गुरबाज ने पिटाई की तो सीरीज जीती थी अफगानिस्तान ने। तो बांग्लादेश ने भी वो कहते हैं ना कि पारी दूर जा रही थी लेकिन एकदम से अपने पास खींच लिया।
बिल्कुल, क्योंकि हमने कई सारे मुकाबले में देखे हैं कि बांग्लादेश ने अपनी पारी को कहीं ना कहीं, चाहे वो गेंदबाजी से चाहे वो बल्लेबाजी से प्रूफ किया है और आज यहाँ पर लक्ष्य सर ने जैसे कहा स्पिनर्स का बोलबाला रहा है, तो मैं यहाँ पर राशिद खान की भी बात करूंगी कि उनके न बैट से आ, कमाल दिखाना, गेंदबाजी में भी शून्य विकेट उन्होंने लिए हैं, कोई विकेट हासिल नहीं कर पाए हैं। तो कहीं ना कहीं राशिद खान जो करामाती खान के नाम से वो फेमस है, तो वो करामाती जो प्रदर्शन है वो देखने को नहीं मिला है। तो राशिद खान एक एक्स फैक्टर साबित हो सकते थे अफगानिस्तान के लिए, मैच को कहीं ना कहीं टर्न कर सकते थे, टर्निंग पॉइंट हम कह सकते थे, लेकिन उनके ना गेंदबाजी समझ में आई और ना ही बल्लेबाजी में उनका प्रदर्शन देखने को मिला।
और ये सिर्फ नया नहीं है, इस वर्ल्ड कप की बात नहीं है। आज नौ ओवर में अड़तालीस रन दिए, एक भी विकेट नहीं मिला। लक्ष्य एशिया कप जहां पे हमने देखा, आपने तो बड़ी क्लोजली फॉलो किया, पूरे टूर्नामेंट में स्पिनर्स का बोलबाला था और टॉप फिफ्टीन विकेट टेकर्स में भी राशिद खान का नाम शामिल नहीं था।
यार मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट तो ठीक है, वनडे फॉर्मेट में उनको खिलाड़ियों ने पिक करना स्टार्ट कर दिया है। जैसे कि
देखिए इनकी बात कर लेते हैं, लिटन दास की भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर आ, कुछ कमाल का प्रदर्शन देखने को मिला नहीं है। और मिराज की बात करूंगी मैं यहाँ पर, देखिए इन्होंने
पूरा नाम बताइए,
मेहदी हसन मिराज, मतलब मेहदी हसन मिराज यहाँ पर वो भी कमाल की बल्लेबाजी और गेंदबाजी में भी हमें देखने को मिला उनका प्रदर्शन।
मेहदी नहीं मेहदी, मेहदी,
और गुरबाज गुरबाज ने हमें इम्प्रेस किया है, आईपीएल भी ये खेलते हुए नजर आते हैं, लेकिन एक बल्ला कब तक चलेगा, मतलब एक बल्लेबाजी कब तक आपको नैया पार कराएगी। आपको एक साझेदारी की बहुत ज़रूरत होती है, वहाँ पर साझेदारी किसी भी के बल्ले से वो रन देखने को नहीं मिले हैं। और देखिए यहाँ पर इन्होंने नौ ओवर
बल्ले के बाद गेंद से भी चमके, मतलब नौ ओवर तीन मेडन,
बिल्कुल तीन मेडन गए हैं और पच्चीस रन दिए हैं, तीन विकेट चटकाए हैं और दो दशमलव आठ शून्य का इकोनॉमी।
हम्म तीन से भी कन का इनका इकॉनमी था।
बिल्कुल, तो इन्होंने कहीं
शानदार प्रदर्शन, मतलब एक जो कहते हैं ना कि जेन्युइन ऑलराउंडर होता है वो उन्होंने दिखाया है और बैटिंग में तो उन्होंने गजब की इंप्रूवमेंट दिखाई
हम्म
और पिछले आठ महीने में, मतलब दिसंबर में जब इंडिया बांग्लादेश के टूर पे गया था, पहले टेस्ट सीरीज, दो मैचों की टेस्ट सीरीज, फिर वनडे, वहीं से मेहदी हसन मिराज का बल्ला बोलना शुरू हुआ है।
है।
वरना सातवें आठवें नंबर का हम उनको बॉलिंग ऑलराउंडर कहते थे, अब प्रॉपर बल्लेबाज।
अब तो प्रॉपर बल्लेबाजी करते हैं,
और मतलब आप ये देखिए ना, नंबर तीन पे बैटिंग कर रहे हैं, ओपन भी किया है।
ओपन भी किया है अफगानिस्तान के खिलाफ। तो चलिए, जैसे कि ओकिनावा स्कूटी भी है, इफेक्टिव, कॉस्ट इफेक्टिव है, बहुत सारी है, तो इस मैच के Okinawa effective player of the match कौन है उसके ऊपर भी नज़र डाल लेते हैं। वैसे ज़्यादा चर्चा करने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि हम पहले उस खिलाड़ी के बारे में बहुत चर्चा कर चुके हैं, तारीफ भी कर चुके हैं, तो आपको तस्वीर पे भी दिखाएंगे, साफ साफ आपकी स्क्रीन पे दिखाएंगे Okinawa effective player of the match कौन है। वैसे ओकिनावा स्कूटी भी यार बहुत इफेक्टिव है वैसे, मतलब हर
बिल्कुल
आपने आपने खरीदी है या खरीदने वाले हैं?
बस मैं खरीदने जा रहा हूँ
क्या बात है।
बिल्कुल, देखिए ये आपके स्क्रीन पर वो इफेक्टिव गेंदबाज कहें, बल्लेबाज कहें, बिल्कुल Okinawa effective player of the match Mehidy Hasan Miraz, जिन्होंने नौ ओवर में 25 रन दिए हैं, तीन विकेट चटकाए, इकोनॉमी देखिए दो दशमलव आठ शून्य का रहा है और मेडन भी इन्होंने तीन दिए हैं।
Okinawa effective player of the match.
तो कमाल की बल्लेबाजी की है, कमाल की गेंदबाजी देखने को मिले और ये मुकाबला एक तरफा मुकाबला कह सकते हैं बांग्लादेश ने अपनी ओर खींचा है। और एक वक्त था जिस तरीके से लक्ष्य सर ने कहा कि गुरबाज जिस फॉर्म में थे, लग रहा था कि मैच फंसता हुआ नजर आएगा, शायद ये अफगानिस्तान के फेवर में जाएगा, लेकिन आए और मतलब कमाल करके गए, छा गए।
छा गए, आए और छा गए। तो चलिए Okinawa effective player of the match तो आपने देख ही लिया है। नौ ओवर 25 रन, तीन विकेट, दो दशमलव आठ ज़ीरो की इकोनॉमी। तो और क्या चाहिए किसी भी टीम को? जब मेहदी हसन मिराज, शाकिबुल हसन ने भी तीन विकेट लिए, लेकिन शाकिबुल हसन के विकेट और इनके विकेट में बहुत अंतर है। अब आपको effective player of the match तो दिखाया, अब ओकिनावा वैसे भी देखिए बहुत कलरफुल स्कूटर है, बहुत तरह के कलरों में आती है। इस मैच के ओकिनावा कलरफुल मोमेंट कौन से रहे वो भी आपको दिखाएंगे स्क्रीन पे। ये मेरा फेवरेट सेगमेंट है, Okinawa colourful moment of the match. इसमें सिर्फ सिराज मतलब मेहदी ही मेहदी है, मिराज ही मिराज है।
बिल्कुल मिराज मिराज है और
हालांकि ये तस्कीन अहमद का जो जोश है, इस फोटो को मैं डालना मतलब मेरे से रहा नहीं गया।
हम्म तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर मिराज ने अपने आप को बैटिंग से भी प्रूफ किया अखिल, और गेंदबाजी में भी वो प्रदर्शन देखने को मिला है, क्योंकि मैच जो है वो थोड़ा सा फंसता हुआ नजर आ रहा था, कहीं ना कहीं लग रहा था कि शायद ये मुकाबला जो है वो अफगानिस्तान के फेवर में जाएगा, लेकिन इस बल्लेबाज ने, इस गेंदबाज ने अपने आप को प्रूफ किया है कि नहीं भाई,
अखिल
बिल्कुल।
मैच जो है वो हारती हुई बाजी को कैसे जीता जाता है, ये मिराज से मुझे लगता है सीखने की जरूरत है।
वो मिराज बाजीगर बन गए आज बांग्लादेश के लिए, क्योंकि अफगानिस्तान ने ऐसा किया था, वार्म अप मैच में श्रीलंका को हराया था और एशिया कप में भी उनका परफॉर्मेंस अच्छा था।
बाजीगर बन गए हैं।
थोड़ा सा मतलब अफगानिस्तान के पास एक पॉजिटिव था, वो जीत सकते थे मुकाबला, लेकिन बांग्लादेश की टीम ने बहुत इंप्रूव किया है। एशिया कप ये टीम नहीं जीत पाई, फाइनल में क्वालिफाई नहीं किया, लेकिन चाहे इंडिया के खिलाफ मैच हो, इंडिया को तो हराया था एक रन से, उसके अलावा इंडिया को सीरीज़ हराई थी और आज अफगानिस्तान को इस टीम ने हराया है। तो ये टीम वर्ल्ड कप के लिए पूरी तरीके से तैयार है। आने वाले जो उनके मुकाबले होने वाले हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया के साथ हो चाहे इंडिया के साथ ही क्यों ना हो, बचकर रहना पड़ेगा, डरना पड़ेगा अफगानिस्तान बांग्लादेश की टीम से।
जी बिल्कुल। और अब प्रिंगल जो रखिए ख्याल आपका हमेशा हर पल, इस मैच में Pringle present man of the match कौन रहा उसके बारे में भी बातचीत करेंगे। बातचीत करेंगे करेंगे मैं आपसे पूछ रहा हूं, करेंगे।
बिल्कुल।
देखिए मतलब आप जिन्होंने दिल जीता है उन्होंने मतलब मैच भी जीता है।
मैच भी जीता है उन्होंने, मैन ऑफ द मैच का अवार्ड भी जीता है।
Pringle man of the match और असली मैन ऑफ द मैच भी इस मैच में उनको ही मिला है। गेंद से तीन विकेट के बाद अब देखिए तिहत्तर गेंदे, सत्तावन रन, पाँच चौके, और जब सत्ताईस पर दो विकेट गिर चुके थे वहाँ पर आकर पारी को बनाया।
हम्म
नंबर तीन पर अमूमन खेलते नहीं हैं, सातवें आठवें नंबर पर बैटिंग करते हैं, लेकिन इतनी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं ना पिछले आठ दस महीनों में कि कप्तान का भरोसा इनके ऊपर बन चुका है।
हम्म
नंबर तीन पे भेजा और वार्म अप मैचों में भी दोनों मैचों में नाबाद फिफ्टी की थी और आज भी उसका नतीजा है कि सत्तावन रन बनाए।
वही वाली बात है ना, प्रिंगल हर आ, आपका हर पल ख्याल रखता है,
ख्याल रख रहा है,
हम्म
इसी तरीके से ये भी अपनी टीम का पूरी तरीके से ख्याल रख रहे हैं, अपने देश का
बांग्लादेश का ख्याल रख रहे हैं।
बिल्कुल, जिस तरीके से
ख्याल रख रहे हैं।
बिल्कुल।
प्रिंगल जो साथ बनाया है उस तरीके से मिराज ने भी अपने आप को प्रूफ किया है और टीम को कहीं ना कहीं डूबती हुई नैया जो थी उसको वहां पर उन्होंने मझदार पे नाविक बन के पार कराई है नैया।
दोबारा हम्म।
तो मिराज की बात हम जितनी भी करें वो कम होगी, क्योंकि टीम जहां पर फंसती है, अगर टीम कोई भी टीम कहीं, चाहे हम बांग्लादेश की बात करें चाहे हम श्रीलंका की बात करें, कहीं ऐसे बैट्समैन रहे हैं जो फंसता हुआ मैच निकाला है। तो यहाँ पर तारीफ करनी होगी। आपको क्या लगता है कि आपके हिसाब से कौन सा ऐसा बैट्समैन, कौन सा ऐसा बॉलर, क्योंकि शांतु ने भी आ, कमाल की पारी खेली है, नाबाद रहे हैं वो, आ, उन्होंने अपने आप को प्रूव किया हर मैच में।
हम्म।
हमने अखिल और लक्ष्य सर देखा है कि उन्होंने, शांतु ने बहुत कमाल की पारी खेली है।
हाँ। मैं एक बात बोलूँगा कि बांग्लादेश के फ्यूचर स्टार हैं वो। एशिया कप में आप उनकी बल्लेबाजी आप देख लीजिए, आप लगातार वार्म अप मैचों में आप देख लीजिए, वो स्टार है वो, मतलब आने वाले वक्त के न केवल बांग्लादेश बल्कि पूरे वर्ल्ड के बनने वाले हैं।
बिल्कुल। विश्व।
जिस तरीके से वो बल्लेबाजी करते हैं, देखिए।